इनको अस्पतालों में रखा गया था तो इनको ये बिमारी दिल्ली में नहीं लगी 58 पेशेंट्स फॉरिंड ट्रेवल के हैं 259, 269 पेशेंट्स मर्कज वाले हैं और जिनको कॉन्टैक्ट से फैला है जो फॉरिंड से ट्रेवल करके आए और उन्होंने अपने परिवार को आगे कॉरोना फैला दिया ऐसे 38 केसे हैं 58 केसे फॉरिंड से ट्रेवल करके आए और उन्होंने अपने आगे 38 फैमिली मेंबर्स को कॉरोना फैला दिया तो एक तरह से देखा जाए तो दिल्ली के अंदर कोरोना एक दूसरे के टच करने से जो फैला वो 38 है ये फिगर बहुत जादा नहीं बढ़ रही है ये काफी कॉंस्टेंट है पिछले कई दिनों से यहीं पर मुझे थोड़ी सी उमीद की करन नजर आती है कि दिल्ली में करोना अभी फैलना चालू नहीं हुआ है जो भी आया वो बाहर से आया दिल्ली में जो लोग करोना लेके आए उन्होंने आगे हम सब लोगों ने मिलके जो करोना को रोकने की कोशिश की हम सब लोगों के प्रयासों से केंद्र सरकार के प्रयास से दिल्ली सरकार के प्रयास से दिल्ली की जनता के प्रयासों से जो भी लोग बाहर से करोना को लेके आए उसको दिल्ली के अंदर आगे फैलने से हम सब लोगों ने मिलके रोका और आज फैलने की वज़े से केवल 38 केसे हैं तो दिल्ली में कोरोना अभी फैलने नहीं लगाए और यह सब आप लोगों के हम सब लोगों के प्रयासों का सिलसिला है दिल्ली में अभी कोरोना की वज़े से टोटल पांच डेथ हो चुकी हैं कल तक चार थी पिछले एक 24 घंटे में एक डेथ और हुई है और वो भी जो मरकज से जिन मरीजों को निकाला गया था उन लोगों में से एक व्यक्ति की डेथ हो गई है हमारे जितने भी पेशेंट्स सभी हॉस्पिटल्स में हैं करोना के उन में से दो पेशेंट्स को वेंटिलेटर पे रखा गया है जिसको हम कह सकते हैं कि थोड़ी से उनकी स्थिति नाजुक है लेकिन भगवान से परार्थना करता हूँ कि वो भी जल्दी निकलाएंगे दो चीजे जादा इंपॉर्टेंट है एक है कि करोना कितनी तेजी से फैल रहा है और दूसरा है कि कितनी मौत हो रही है ये दोनों स्थिति अभी दिल्ली के परिपेक्ष में कंट्रोल में है अभी घबराने के जरूरत नहीं है लेकिन जो प्रधानवंतरी जी ने पालन करना है पूरी तरह से मैं लगा था डॉक्टर के टच्च में हूँ इसके बाद भी छे बजे भी yenमए अभी कNE सारे डॉक्टर के साथ मीटिंग कर रहा हूँ सारी तैयारी है हम लोगों की भगवान ना करे करोना फैले लेकिन अगर करोना फैला तो उसके लिए भी हम तैयार हैं जैसा आप सब लोग जानते हो कि डिल्ली में हम लोग लोक डाउन की वज़े से जो गरीबों को परिशानिया हो रही है उनको दूर करने के लिए कई सारे हम सब लोगों ने कदम उठाए है एक तो 71 लाख लोगों को जिनके पास राशन कार्ड है एक एक विक्ति को हम साड़े 7 किलो राशन फ्री में दे रहे हैं वो राशन की सारी दुकानों से राशन मिलना चालो हो गया है लगबग 60% लोगों को राशन मिल भी चुका है थोड़े लोग बचे हैं चार-पांच दिन के अंदर ही 60% और 71 लाख लोगों में से 60% लोगों को राशन मिल चुका है दूसरा जिन लोगों के पास राशन कार्ड नहीं है जो लोग गरीब हैं उनको भी हमने राशन देने की योजना बनाई है और अगले कुछ दिनों में उनको राशन देना हम चालू कर देंगे हमने आठ लाख सीनियर सिटिजन्स को बुजर्गों को विडोज को जो विधवाएं और हैंडिकेप्ट लोगों को पांच-पांच हजार रुपे उनके पेंशन जा चुकी हैं पांच-पांच हजार रुपे वो दे रहे हैं उनके अकाउंट में ताकि उनको मदद मिल सके और जितने भी हमारे ड्राइवर्स हैं आटो ड्राइवर्स हैं टैक्सी ड्राइवर्स हैं यी रिक्षा ड्राइवर्स हैं ग्रामीन सेवर ड्राइवर्स हैं आटीवी ड्राइवर्स हैं पब्लिक सविस वेहिक पूरे दिल्ले में खोले गए हैं, 1780 केंदरों के उपर खाना सुबह शाम लंच एंड डिनर दिया जा रहा है, कल 1780 सेंटर्स में 6,52,850 लगबग 6,005,00 लोगों ने कल लंच किया, और लगबग 6,30,000 लोगों ने कल डिनर किया, जैसा मैंने बताया था कि 10,00,000 लोगों भी अगर आ जाएं, 10,00,000 लोगों के खाने का इंतिजाम हैं हमारे पास, लेकिन अब खाने का इंतिजाम जादा है, लोग कम आ रहे हैं, शाड़े 6,00,000 लोगों ने लंच किया, 6,30,000 लोगों ने डिनर किया, और 328 जग़ों पे हमने लोगों को रहने का इंतिजाम किया है, जिन लोगों के पास घर नहीं है, च्छत नहीं है, जो लोग माइगरेट होके जाना चाहरे थे दिली के बार, उन लोगों को हमने करई आपके लिए रहने का इंथा एं तो 328 किंद्रों के उपर 57,270 स्थावन हजार लोगों के रहने का इंथाम किया है अभी में गेवल 11,443 लोग हैं केवल 11,000 लोग रह रहे हैं तो अभी बहुत सारे लोगों के रहने का हमारे पास इंतिजाम है एक WhatsApp नंबर आज मैं आपको दे रहा हूँ यह दिल्ली सरकार का WhatsApp नंबर है अगर आपको कोरोना से संबंदित जानकारी चाहिए तो आप इस पे अभी मैं जब WhatsApp नंबर दूँगा इसे सेव कर लीजेगा अपने फोन में अगर आप इस पे हाई या हेलो या कुछ भी लिखके भेजेंगे तो आपको जवाब में एक मैन्यू आ जाएगा और उस मैन्यू के हिसाब से फिर आगे आप इसको उपरेट कर सकते हैं करोना से संबंदित जितनी भी किसम की कहां कहां खाना मिल रहा है करोना के क्या सिम्टम्स हैं करोना के बारे में दिल्ली सरकार की क्या क्या वेवस्ता सारी जानकारी आपको इस WhatsApp नंबर के जरिये मिल सकती है यह WhatsApp नंबर है डबल एट डबल जीरो डबल जीरो डबल सेवन डबल टू मैं एक बार फिर रिपीट कर दूँ डबल एट डबल जीरो डबल जीरो डबल सेवन डबल टू इसको आप सेव कर लीजे अपने फोन में और इसको आप इसके उपर हाई या हैलो लिख के भेजिए और उसके बाद आपको आगे ये बताता जाएगा कि क्या करना है और आखरी बात हमारे दिल्ली के स्कूलों में, प्राइविट स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में, नगर निगम के स्कूलों में सारे स्कूलों में मिलाके लगबग 44 लाख बच्चे पढ़ते हैं ये सभी बच्चे भी घरों में बैठे हुआ हैं अपने अपने माबाप को परिशान कर रहे हैं तरह तरह के questions पूछ रहे हैं माबाप को समझ नहीं आ रहा बच्चों से कैसे deal करें तो कल तीन बजे मैं मनीश जी और हमारे साथ कुछ experts बैठे होंगे जो बच्चों के और parents के प्रशनों के भी जवाब देंगे बच्चों के बन में बहुत सारे questions है करोना क्या है कैसे फैलता है बहुत सारे करोना को लेके questions है so parenting in the times of corona इसके उपर मैं मनीश जी और कुछ experts बच्चों के और parents के कई सारे प्रशनों के जवाब देंगे तो कल तीन बजे जरूर देखिएगा